Hello दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं TradinglabHindi channel पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे फार्मा इंडेक्स की, Nifty फार्मा इंडेक्स जो कि 21 साल में जो है अपने हाईएस्ट मंथली गेन पे है दोस्तों। और Nifty फार्मा में आगे क्या-क्या अपॉर्चुनिटी हैं और क्या-क्या न्यूज़ हैं, क्योंकि देखिए फार्मा बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर हो चुका है इस समय जब से कोरोना वायरस आया है, क्योंकि फार्मा कंपनीज जो है वो एक तरह से बहुत रेस में लग गई है वैक्सीन बनाने के लिए और जो, जो ड्रग बनाने के लिए इस कोरोना वायरस को हराने के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो में Nifty फार्मा जो सेक्टर है उसके बारे में सारी चीज़ें समझेंगे, विस्तार से समझेंगे, एक एक करके समझेंगे, ताकि आपको सारे डाउट्स जो है Nifty फार्मा सेक्टर के बारे में क्लियर हों। और दोस्तों इससे पहले एक अनाउंसमेंट, अगर आप TradinglabHindi का फ्री जो है टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, मुझे व्हाट्सएप डायरेक्टली कीजिए और मैं आपको आगे की डिटेल्स बता दूंगा। आपको एक जो है डीमैट या TRADING ACCOUNT हमारे थ्रू ओपन करना पड़ता है और उसको वो जब एक्टिवेट और कंफर्म हो जाता है हमारे एंड पे, तो हम आपके साथ एक जो है टेक्निकल एनालिसिस का 12 आवर्स का प्री रिकॉर्डेड कोर्स जो आप, आप अपने एंड पे वॉच कर सकते हैं वो हम आपसे SHARE करते हैं। इसके कंटेंट सारा कुछ कवर करते हैं हम यहाँ पे, आ, चार्ट पैटर्न से लेके कैंडल स्टिक, बेसिक डिटेल्स, आप लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, आप ये जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए सबसे बड़ी जो ये खबर आ रही है, देखिए Nifty जो फार्मा इंडेक्स है वो अपने बिगेस्ट मंथली गेन पे है 21 साल में। अब ये देखिए एनालिस्ट जो बोल रहे हैं, क्योंकि देखिए Nifty फार्मा बहुत ज़्यादा ओवर बॉट हो चुका है, क्योंकि देखिए फार्मा सेक्टर ओवरबॉट इसलिए हुआ है क्योंकि सबने जो है ना पैनिक बाइंग करी है। पहली चीज़ मेडिसिन्स की, क्योंकि मेडिसिन सबसे ज़्यादा शॉर्ट हो गई हैं। आप यहाँ केमिस्ट के पास किसी के पास जाएं तो वो बताएगा आपको कि जो आगे से डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो आगे से माल नहीं लेके आ रहे हैं और सारी सप्लाई चेन जो है डिसरप्ट हो चुकी है। चाइना से भी काफ़ी मेडिसिन्स आती हैं और लोकल जो हमारी कंपनीज़ हैं वो भी काफ़ी मेडिसिन्स बनाती हैं। तो सप्लाई चेन के डिसरप्शंस की वजह से काफ़ी ज़्यादा मेडिसिन्स की शॉर्टेज हो गई है और लोगों ने पैनिक बाइंग शुरू कर दिया, क्योंकि जे कि जिन लोगों को कोई सिवियर डिजीज़ है तो उन्होंने अपनी मेडिसिन के 3 से 4 महीने 6 महीने का स्टॉक जो है वो रख लिया है, तो मेडिसिन की शॉर्टेज उस वजह से भी हो गई है। और देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है, देखिए मैं इसको एक ब्रीफ जो है आप इसको इस आर्टिकल से एक्सप्लेन करेंगे, फिर चार्ट पे जाके देखेंगे। आ, तो देखिए ये बता रहा है कि फार्मा स्टॉक्स को एक नई लाइफ मिली है क्योंकि कोरोना वायरस पेंडेमिक पेंडेमिक जो है उसकी वजह से एस एन पी जो बी एस ई का health care, Bombay stock exchange का हेल्थ केयर इंडेक्स है, उसने 21 साल का मंथली गेन हाईएस्ट मंथली गेन जो है दिखाया है। क्योंकि देखिए जो इन्वेस्टर्स ने क्यों खरीदे, क्योंकि देखिए सबसे ज़्यादा दिखा कि जो development of vaccine vaccine develop करने की होड़ लग गई है कंपनीज में कि कौन सी कंपनी पहले वैक्सीन डेवलप करेगी उसकी तो चांदी है, और वो तो बिल्कुल देखिए फार्मा स्टॉक्स की तो आगे जाके चांदी ही चांदी है। इसमें आप अगर इस चांदी में अगर आप सोना बटोर सकते हैं तो ये आपके अपने ऊपर है। तो, तो देखिए मैं आपको इस वीडियो में सारी चीज़ों पे लाइट जो है ना टॉर्च से लाइट मार के दिखा दूंगा, लेकिन आपको जो फाइनल करना है वो आपको ही करना है, आपका डिसीजन होगा। तो यहाँ पे देखिए इन्वेस्टर्स को क्या लग रहा है कि ये एक फ्रेश सेफ जो है इन्वेस्टिंग ऑप्शन है, क्योंकि अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा है। तो जो एस एन पी का B S E health care index है वो 26.9% जो है अप्रैल में 2020 में राइज किया है, जिसमें कि सन फार्मा, सिप्ला, लुपिन, औरो फार्मा, ग्लेनमार्क जो है इन्होंने रैली में जो है पार्ट लिया है। और अगर कंपेयर करें benchmark S and P B S E Sensex जो है वो गेन करा है 11% during this period. On the other hand Nifty जो का जो फार्मा इंडेक्स है वो 30.8% सर्ज करा है और जनवरी 2001 से हाईएस्ट जो है गेन है। अब देखिए जो सप्लाई साइड के रिस्क हैं वो मिटिगेट हुए हैं, जो कि चाइना, मैंने बताया ना कि चाइना ने रिज्यूम कर लिया है अपने ऑपरेशंस, और जो चाइना जो है धीरे धीरे प्रोवाइड करेगा सारा कुछ जो है, क्योंकि बहुत सारी मेडिसिन जो है वो चाइना से होके आती हैं। तो यहाँ पे फार्मा सेक्टर जो है वो उसके लिए काफ़ी अपॉर्चुनिटी है आपके इसमें कोविड नाइन्टीन जो है इन्वायरमेंट चल रहा है इसके कारण। तो जनवरी से मार्च 2020 का जो क्वार्टर है इसमें स्ट्रॉन्ग एनल अर्निंग्स जो है अभी आएंगी, तो उसमें एनालिस्ट कह रहे हैं कि स्ट्रॉन्ग अर्निंग्स है, क्योंकि देखिए मैंने बताया पैनिक बाइंग ऑफ मेडिसिन है और अदर हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स जो डोमेस्टिक मार्केट में अवेलेबल होते हैं, और हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन जो यूनाइटेड स्टेट्स को सप्लाई करी गई, उसके अलावा बहुत सारे स्टेट्स को जिसमें ट्रंप ने बोला था पहले तो उन्होंने कहा कि भारत को हाइड्रो हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन जो एंटी मलेरिया की ड्रग होती है वो दें, तो भारत ने जब मना कर दिया तो उन्होंने कहा कि हम अगर भारत ऐसा करेगा तो हम भी उसकी हेल्प नहीं करेंगे अगर उसे कभी ज़रूरत होगी। तो भारत पिघल गया और भा, भारत में उन्होंने डिसाइड किया कि हम जो है यूनाइटेड स्टेट्स की हेल्प करेंगे, क्योंकि हमारे पास जो है जो सप्लाई है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन की वो एक्सेस में है। तो एंटी मलेरिया की जो ड्रग है ये कारगर साबित हो रही है कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स के ऊपर। उसके अलावा दोस्तों ओसेल्टामिविर, ये भी जो है एक एंटीवायरल ड्रग है, ये भी एक कारगर साबित हो रही है। तो इसमें देखिए जो रेस्पिरेटरी एंटीवायरल और क्रॉनिक ड्रग्स है उनकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है। तो दो, दोस्तों ये आर्टिकल है, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं, मैंने ब्रीफ में आपको बता दिया कि क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं। इसके बाद देखिए Nifty फार्मा के चार्ट पे चलते हैं। मेन तो है दोस्तों कि चार्ट पे देखना कि चार्ट में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पे देखिए चार्ट जो है अप्रैल में आपका 6768 पे था और यहाँ से रैली करके 9605 यानी अंदाजन आपका 2300 पॉइंट का इसने गेन दिखाया है और अब जो है ये यहाँ पे स्टेबल हो गया है। जो इसने लेवल 15 अप्रैल को बनाया था उसी लेवल पे घूमे जा रहा है। अब देखिए, देखने को तो आप इसको देख सकते हैं कि कॉन्टिन्यूएशन का पैटर्न है, क्योंकि एक तरह का ये फ्लैग या रेक्टेंगल जिसे बोलते हैं वो बना रहा है। लेकिन दोस्तों, हर चीज़ के देखने के दो पहलू होते हैं और मैं दो पहलू क्या, मैं ये कहूँगा कि मल्टीपल पहलू होते हैं किसी भी चीज़ को देखने के। कोई इसको फ्लैग या रेक्टेंगल पैटर्न की तरह देखेगा और कहेगा कि हाँ, अगर ये जो है आप अपने इस रेंज को ब्रेक करता है, यानी जो इसने हाई बनाया था यहाँ पे 9774 का, इसके आसपास कहीं पे इसके ऊपर क्लोजिंग देता है बुलिश कैंडल के साथ, तो ये एक बुलिश हो जाएगा फार्मा और ये अपनी रेंज से जो ये कंसोलिडेशन इतने टाइम से दिखा रहा है इससे निकल जाएगा। लेकिन कुछ लोग इसको देखेंगे कि ये जो है एक तरह का रिवर्सल भी दिखा सकता है, लेकिन अभी रिवर्सल के कोई हाल फिलहाल में मुझे इसके चांस दिख नहीं रहे हैं, क्योंकि देखिए जिन्होंने बाइंग करी है उन्होंने अपना माल बेचा नहीं है। यहाँ पे जो है एक्यूमुलेशन ही होता दिख रहा है मुझे तो, कि और ज़्यादा माल एक्यूमुलेट हो रहा है। अगर आपको एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में नहीं पता है दोस्तों, तो मैंने इसको अपने पुराने वीडियोस में भी और एक्सप्लेन करता रहता हूँ, और अपने जो टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स है उसके अंदर तो मैंने एक चैप्टर पूरा का पूरा इस पे इंक्लूड करा है, एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन जोन्स जो होते हैं और कैसे ये बनते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक्यूमुलेशन ही होता दिख रहा है। जब तक ये इस लो के नीचे नहीं आएगा, यानी 88 हंड्रेड और 8700 के लेवल्स के नीचे कहीं क्लोजिंग नहीं मिलेगी, तो हम इसे मान नहीं सकते कि ये जो है करेक्ट कर रहा है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि यहाँ पे जो है बायर सेलर की काफ़ी फाइट चल रही है, प्रॉफिट बुकिंग भी हमें होती नहीं दिख रही है, और यहाँ पे फ्रेश जो है आ, कोई एग्रेसिव बाइंग होती नहीं दिख रही है। यहाँ पे मॉडरेट बाइंग हो रही है कि ये ऐसा लग रहा है कि जो एफ I eyes हैं वो जो है यहाँ पे माल उठा रहे हैं, धीरे धीरे उठा रहे हैं, झटके में नहीं उठा रहे। झटके में उठाएंगे तो ऊपर चला जाएगा ये इंडेक्स और एक ही दिन में बहुत बड़ी कैंडल। धीरे धीरे माल उठाते हैं, थोड़ा सी सेलिंग करते हैं, ज़्यादा बाइंग करते हैं, थोड़ी सेलिंग करते हैं, ताकि जो जो रिटेलर है उसको कंफ्यूज कर सके कि ये क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने लेवल्स आपको इसके बता दिए और इसके स्टॉक्स आपको पता है, जो मेन स्टॉक्स हैं वो सन फार्मा है, ग्लेनमार्क है, सिप्ला है, डॉक्टर रेड्डी है। ये चार स्टॉक्स तो आपको देखना छोड़ना ही नहीं है। ये दो चार स्टॉक्स हैं, ये तो प्राइम स्टॉक्स हैं फार्मा सेक्टर के। तो दोस्तों ये कुछ फार्मा सेक्टर से रिलेटेड मैंने आपके लिए वीडियो बनाया है और इसमें एक्सप्लेन किया कि क्या-क्या चीज़ें हैं और लेवल्स ऊपर और नीचे के मैंने बता दिए। प्रिडिक्ट कोई भी नहीं कर सकता कि कहाँ जाएगा, ये कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, ना मैं कर सकता, ना मार्केट में कोई अगर कहता है तो वो झूठ बोलता है कि प्रिडिक्ट करेगा कि ये ऊपर ही ऊपर ही जाएगा।
तो ऐसा कुछ भी नहीं होता, आपको सिर्फ चार्ट को देख के फैसला करना चाहिए। और देखिए सिंपल प्राइस एक्शन एनालिसिस मैंने आपको Nifty फार्मा सेक्टर का दिया और क्या-क्या न्यूज़ चल रही है इसके बारे में आप देखिए, जितना रीडिंग करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या-क्या न्यूज़ चल रही है। और देखिए एनालिस्ट ये भी कह रहे हैं कि जो फार्मा सेक्टर है उसकी वैल्यूएशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई है, यानी जो यहाँ ये ट्रेड कर रहा है बहुत हाई पे ट्रेड कर रहा है, थोड़ी करेक्शन यहाँ आने की उम्मीद है। तो देखिए इस कैंडल से आपको दिख भी रहा है कि थोड़ा रिजेक्शन हायर लेवल्स पे मिल रहा है। देखिए यहाँ पे जो है आपका ड्रैगन फ्लाई डोजी बना और ड्रैगन फ्लाई सॉरी ये जो आपका हाँ ड्रैगन फ्लाई डोजी टाइप बना, उसके बाद जो आपका ये एक बहुत बियरिश कैंडल बनी, उसके बाद ये उठ नहीं पा रहा है। तो ये आपको देखना पड़ेगा, आपको चार्ट पे प्रॉपर जो दो लाइंस हैं इनके ऊपर कहीं क्लोजिंग या नीचे कहीं क्लोजिंग मिलेगी, उसके बाद ही आप जो है दोनों तरफ का जो है एक स्विंग ट्रेड या शॉर्ट ट्रेड पकड़ सकते हैं। नहीं तो आप स्टॉक स्पेसिफिक होके काम कीजिए। जो भी चार स्टॉक्स मैंने आपको बताए हैं, सन फार्मा, ऑरो फार्मा और आपका डॉक्टर रेड्डी, सिप्ला, इन सारे स्टॉक्स को डेली जो है आप ट्रैक करें। फार्मा सेक्टर और एफएमसीजी पे भी मैंने बनाया था, बताया था आपको, उस पर भी मैं अलग से बता दूंगा कि एफएमसीजी में भी आ, क्या चल रहा है दोस्तों। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो ज़रूर दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिएगा। TELEGRAM CHANNEL नहीं सब्सक्राइब किया फिर मैं कहूँगा आप सब्सक्राइब कीजिए, आपको काफ़ी लर्निंग मिलेगी TELEGRAM CHANNEL से। Thank you दोस्तों।